वैसे तो लड़की की इस behavior के बहुत सारा reason हो सकते हैं कि वो प्यार तो करती है लेकिन देती नहीं है वैसे बहुत सारा लड़के नहीं जानते हैं कि लड़की के हा कहने के बाद उसके आगे क्या करना चाहिए इस खेल को आगे कैसे लेकर जाना चाहिए और आगे क्या करना चाहिए और क्या नहीं कुछ लड़के अंजाने में सही गेम खेल जाते हैं लेकिन जादातर लड़के इस situation को समझ नहीं पाते हैं और वो अपने life के सबसे प्यारी girlfriend को खो देते हैं बेखुँज जब तुम लड़की को पाने के लिए उसके आगे पीछे घूम रहे हो उसे impress करने के कोशिश कर रहे हो तब तुम उसकी नजर में बाकी लड़को जैसे ही हो लेकिन जब लड़की ने तुम्हें हाँ बोल दिया है तुम्हें पसंद करने लगी है इसका मतलब है वो तुम्हें दूसरे लड़कों से अलग मानती है तुम अब competition में नहीं हो तुम competition जिख चुके हो लड़की तुम्हें पसंद करने लगी है अब तुम उसे impress करना बंद करो अब तुम अपना natural weaver show कर सकते हो अब अपनी कम्यों से घबराओ मत दरसल लड़के शुर्वत में पैर तुम्हारी खासी होते से करती है लेकिन बाद में पैर तुम्हारी कम्यों को दूर करने के कोशिश में और गहरा हो जाता है लड़की अब तुम्हें अपना मानती है तुम्हारी कम्यों को अपना मानती है लेकिन जाहतर लड़के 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 को अभी वैसे ही impress करने में लगे है जैसे वो पहले थे यार तुम ही गेम को आगे नहीं बढ़ना चाते हो तो लड़की क्यों बढ़ाएगी और कुछ लड़के ऐसे होते हैं जो लड़की के हाँ कहते ही एकदम रिलाक्स हो जाते हैं और चुपचप बैड़ आते हैं लड़की के हां बोलते हैं, समझते हैं, Mission Complete दरसल हमें इतना ही पता होता है, कि लड़की को Propose कैसे करे, लड़की ना कहने पर क्या करे लड़की को Impress कैसे करे हम ये नहीं जानते हैं, कि लड़की के हां कहने पर क्या कलना चीए अपने relation को और मज़दर कैसे बनाया जाता है तुम्हारे relax हो जाने पर लड़की समझती है यह मुझसे पहले ऐसा प्यार नहीं करता सो तुम्हारे साथ भी वो ऐसा विएप करती है कि तुम्हें mission नहीं जीता है तुम्हें mission complete नहीं किया है अब तुम्हें मुझे फिर से पानी के लड़ना होगा देखो ना तो तुम्हें relax होना है और ना बहुत जादा उसके पीछे पढ़ना है तुम्हें natural रहना है बहुत सा लड़की गलती करते हैं वो message में या call में लड़की को propose करते हैं लड़की हा भी बोल देती है लेकिन लड़का जब मिलने बुलाता है तब लड़की इंकार कर देती है देखो तुमने ही लड़की से बातो वाला प्यार किया है अब लड़की तुमसे बाते ही करेगी उसे तुमसे बात करने की आदत है उसे यही अच्छा लगता है इसलिए तुम्हें अपने पास रोक कर रखने के लिए उसने हा कर दिया है तुम्हारा पर यही तक रहेगा, सिर्फ बाते ही होगी बातों-बातों में तक्रार होगी और ब्रेक अप देखो लड़की को प्रोपोस करने से पहले उससे बहुत बार मिल लो या उस लड़की को प्रोपोस करो जो तुम से रोज मिलती हो बहुत सारे लड़की कोई activity नहीं करते वो अपने girlfriend के साथ आईसे मुव फुलाए बैठे होते हैं जैसे लड़की ने हाँ बोल कर कोई गलती की हो लड़कियों की शिकायत होती है ये तो फट्टू है इसे तो प्यार करना ही नहीं आता तुम्हें अपनी girlfriend का हाथ पकड़ना चाहिए उसके नजरों से नजरे मिलाकर प्यार भरी बाते करना चाहिए उसे नजरों में कैद करकर उसे चूमना चाहिए लड़की शाथ पहले इस चीज के लिए इंकार करे लेकिन तुम्हें कोशिश करते रहना चाहिए उसके नाराजगी से क्यों घबराते हो वो तुम्हारी girlfriend है वो तुमसे प्यार करती है लड़कीया तुम्हें हाँ बोल कर देखती है तुम उसे सच्चा प्यार करते हो या सिर्फ time pass कर रहे हो कई तुम्हें सब कुछ मिलने के बाद तुमसे छोड़तो नहीं दोगे तो वो तुम्हें तरसाती और तरबाती है इसलिए वो तुम्हें पहले हा करती है फिर तुम्हें ना कर देती है और तुम्हारा behavior चेक करती है बहुत सरी situation में सही जगा नहीं मिल पाता इसलिए लड़किया खुल कर सामने नहीं आ पाती तुम्हें ऐसा situation बनाना पड़ेगा तुम्हें उसे ऐसी जगा ले जाना पड़ेगा जहां दूर दूर तक कोई ना हो और वो खुल कर तुम्हारे सामने आ सके कुछ लड़किया होती ही ऐसी है तुम्हें कुछ नहीं देती वो सिरी बाते करके तुम्हारा टाइम पास करती है कुछ होती है इसी लड़किया जो सब को हा बोल कर देखती है लेकिन वो प्यार किसी एक लड़किय से ही करती है देखो लड़किया किसी भी नई चीज के मामले में ना ही करती है, इंकार करती है फिर वो उस बारे में सोचती है, अच्छी तरह जानकर, समझ कर वो किसी नतीज बर पहुचती है सो इस मामले में लड़की को थोड़ा टाइम देना चाहिए एक कैलकुलेशन है, मालो तुम लड़की को तीन महीने से जानते हो उसने तुम्हें हा कहने के लिए तीन महीने लगाया है तो अगले एक महीने में तुम्हारे भी सब कुछ होना चाहिए यह सिर्फ एक calculation है, तुम्हें इससे पहले भी सब कुछ मिल सकता है दिखो मैं क्या करता हूँ, लड़की को propose करने से पहले इससे मिलने बुलाता हूँ, इसका हाथ पकड़ता हूँ, इससे भरोसा देलाता हूँ दो-चर मिलाकोत में situation इता friendly बन जाता है, कि लड़की मेरे साथ खुश होती है और enjoy करती है, जरुरत पड़े तुम्हें propose भी कर देता हूँ